वन्दे मातरम्, वन्दे मातरम्।
जय हिंद। साइंस के सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज दूसरा चैप्टर होगा जिसका नाम है मात्रक और विमा। दोस्तों, इसके पिछले वाले वीडियो में मैंने पहला चैप्टर जब सदिश और अदिश पढ़ाया था तो वहाँ दो चीज़ आपको बताए थे, थोड़ा सा आप उसको रिवीजन कर लीजिए ताकि ये वाले चैप्टर समझने में आसानी हो। उसमें मैंने आपको बताया था दो चीज़, एक बताया था राशि और एक बताया था भौतिक राशि। क्या बताया था? एक राशि बताया था और एक भौतिक राशि। राशि किसको कहते थे? जिसको संख्या के रूप में दर्शा सके, बस सिंपल से यही समझना है। जिसको हम संख्या के रूप में दर्शा सकते थे उसको राशि कहते थे, और भौतिक राशि उसको कहते थे यह पदार्थ का ऐसा गुण था जिसका मापन किया जा सके। किया क्या किया जा सके? मापन। और माप को संख्या के रूप में दर्शा सकते थे। ये दो चीज़ हम बताए थे। जब राशि है तो संख्या होगा, ये तो कन्फर्म है। और भौतिक राशि कैसा गुण था पदार्थ का? जिसका मापन कर सकते थे। तो वहाँ आप लोगों ने ये बात ध्यान नहीं दिया कि मापना, मापन आखिर मापेंगे किस चीज़ में। कहीं देखते हैं कि मापते हैं किलोग्राम में, कहीं मीटर में, कहीं सेकेंड में। तो यही चीज़ जो कहीं जो मापने की जो पद्धति होता है कहीं अलग-अलग हो जाता है। उसी चीज़ के बारे में इस चैप्टर में समझना है जिसका नाम है मात्रक और विमा। तो दोस्तों, मात्रक और विमा शुरुआत करने से पहले हम समझेंगे यहाँ पे पहला टॉपिक कि मात्रक का चर्चा हो रहा है। यहाँ पे क्या हो रहा है? मात्रक का। तो मात्रक जो होता है उस किसको कहते हैं कि किसी भी भौतिक राशि, अब भौतिक राशि से आपको कंफ्यूज नहीं होना है, भौतिक राशि आपको हम बता चुके हैं। किसी भी भौतिक राशि को मापने के लिए उसका मापन किया जाता है। क्या किया जाता है? किसी भी भौतिक राशि को मापने के लिए एक मानक मान की आवश्यकता होती है जिसे मात्रक कहते हैं। यानी सिंपल सी समझना है कि कोई भी भौतिक राशि है उसको मापने के लिए दो चीज़ की आपको आवश्यकता हो रहा है। यानी एक तो संख्यात्मक मान, एक संख्या की जरूरत होता है और एक मात्रक की। तो जो वही जो जरूरत होती है भौतिक राशि को मापने की, उसी को क्या कहते हैं? मात्रक। उदाहरण के तौर पे, एग्जाम्पल पे समझेंगे। मान के चलिए आपको कहता है वजन नापने के लिए, तो कहने का अर्थ है कि चीनी, आप पाँच के जी चीनी खरीदते हैं, तो दो टर्म यहाँ देखते होंगे कि पाँच के जी, तो यहाँ पाँच आपको संख्या दिख रहा है, यानी स्पष्ट है कि ये राशि है, संख्या तो क्या है? राशि है। और केजी यानी द्रव्यमान है, तो यहाँ हम केजी में माप रहे हैं, तो ये जो केजी आ रहा है ये क्या है? मात्रक है। देखिए लंबाई है, लंबाई मान के चले कहीं पे 100 मीटर है, तो जो 100 आपको दिख रहा है ये क्या है? संख्या है, यानी संख्या है तो राशि है। और जो मीटर आपको दिख रहा है ये क्या है? मात्रक है। बस यही हमको समझना था मात्रक किसको कहते हैं। अब समझिए मात्रक दो प्रकार का होता है, एक होता है मूल मात्रक, जिसको ही हम आधारी मात्रक कहते हैं, और एक होता है व्युत्पन्न मात्रक। बस अभी आपको ध्यान में ये रखना है कि मात्रक दो प्रकार का होता है, मूल मात्रक और व्युत्पन्न मात्रक। इसका चर्चा हम आगे करेंगे। अब देखिए, आखिर मापने की जरूरत क्यों पड़ी? सबसे पहले सवाल आएगा कि ये मात्रक की आवश्यकता क्यों हो गई। बहुत पहले पुराने ज़माने में होता क्या था कि मापने की ये सब केजी, मीटर, ये सब पद्धति नहीं थी। लोग क्या था, अपने ज़मीन उमीन को क्या करते थे, पैर के हिसाब से नापते थे। अगर किसी को लंबाई नापना होता है, दुकानदार लोग मान के चले कोई चीज़ उनको कपड़ा उपड़ा बेचना होता था तो वो लोग हाथ का प्रयोग करते थे, बित्ता का प्रयोग करते थे। इससे क्या होता था, किसी को फायदा हो जाता था तो किसी को नुकसान, क्योंकि फायदा नुकसान तो करता है कि हर आदमी का तो हाथ एक समान होता नहीं, हर आदमी का पैर तो एक समान होता नहीं है, तो इससे क्या हो जाता था, नुकसान हो जाती थी, जिसके कारण ये ये चीज़ को करने में, मात्रक को ज्ञात करने में परेशानी होती थी। तो बहुत पहले जो होता है मात्रक की पद्धति, यानी कि एक सब ने विचार किया कि मात्रक का कोई एक पद्धति चलाया जाए जो सबके लिए हो। तो तीन पद्धति प्रारंभ में मात्रक की कितनी पद्धति थी, तीन पद्धति। देखो तीनों का समझना है, एक था CGS, एक था FPS और एक था MKS। नाम से ही आपको स्पष्ट है। देखिए तीन चीज मेनली नापने के लिए, मापने के लिए बहुत चीज होता है। आपको मापना क्या है, एक आपको द्रव्यमान मापना है, क्या मापना है, द्रव्यमान। दूसरा आपको लंबाई मापना है, क्या नापना है, लंबाई। और तीसरा मापना है सेकेंड, समय को। तीसरा क्या मापना है, समय। तीन चीज को मेन चीज, तीन चीज है जो आपको मापना है और इसको हर जगह अलग-अलग मात्रक से नापा जाता था। पहला आपको लंबाई मापना है, दूसरा द्रव्यमान मापना है, तीसरा क्या मापना है, समय को मापना है। तो तीनों के लिए देखिए क्या-क्या पद्धति अपनाया गया था। पहला का नाम था CGS, इसका फुल फॉर्म आप देखिएगा, CGS, सी से सेंटीमीटर, जी से ग्राम, एस से सेकेंड। ये क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर ग्राम सेकेंड। तो क्या परिभाषा इसमें समझना क्या है कि इस पद्धति के द्वारा, इस पद्धति जो CGS पद्धति थी, इसमें लंबाई को जो ना सेंटीमीटर में मापा जाता था। लंबाई को किसी में मापा जाता था, सेंटीमीटर में। द्रव्यमान को ग्राम में मापा जाता था और समय को किस चीज में मापा जाता था, सेकेंड में। तो कहेगा CGS पद्धति में लंबाई को किस चीज में मापते हैं, तो सेंटीमीटर में। द्रव्यमान को किस में, ग्राम में। समय को किस में, सेकेंड में। लेकिन ये जो पद्धति थी बहुत सारे देशों में ये फैला नहीं था, खास करके ये फ्रेंच यानी फ्रांस में फैला हुआ था। यूरोप का एक देश फ्रांस है, तो इसलिए इस पद्धति को हम फ्रेंच या मीट्रिक पद्धति के नाम से जानते हैं। अब दूसरा था पद्धति, उसका नाम था FPS। इसका फुल फॉर्म देखिएगा, फुट पाउंड सेकेंड। क्या है, फुट पाउंड सेकेंड। इसमें क्या होता था, लंबाई को फुट में मापा जाता था, द्रव्यमान को पाउंड में मापा जाता था और समय को सेकेंड में मापा जाता था। क्या मापा जाता है, लंबाई को फुट में, द्रव्यमान को पाउंड में और समय को सेकेंड में।
ये वाली जो पद्धति थी ये भी सारे देशों में नहीं था। ये ब्रिटेन में, जिसको आप इंग्लैंड कहते हैं, इंग्लैंड में खास करके ये मापा जाता था, इसीलिए इस पद्धति को हम ब्रिटिश पद्धति कहते हैं। क्या कहते थे? ब्रिटिश पद्धति। दो पद्धति आपको समझ में आ गई। तीसरा पद्धति था MKS। इसका फुल फॉर्म होता है मीटर किलोग्राम सेकेंड। देखिए मीटर जो है, लंबाई को इसमें मीटर में मापा जाता था, द्रव्यमान को किलोग्राम में मापा जाता था, समय को सेकेंड में मापा जाता था। मैंने MKS पद्धति कैसा पद्धति था? लंबाई को मीटर में, द्रव्यमान को किलोग्राम में, समय को सेकेंड में। हर जगह ये सब पद्धति चल रहा था। तीनों में आपको डिफरेंस दिख रहा है, कहीं लंबाई को सेंटीमीटर में, कहीं लंबाई को फुट में, कहीं लंबाई को मीटर में, कहीं द्रव्यमान को ग्राम में, कहीं पाउंड में, कहीं किलोग्राम में, लेकिन समय को सेकेंड में हर जगह मापा जाता था। फिर भी परेशानी हो गई। तो सारे देश ने मिलकर इस चीज़ से नाखुश थे, बोले थे कि हर जगह जो है ना पद्धति ये अलग अलग है मापने की लंबाई और द्रव्यमान के। तो सबने एक अधिवेशन को बुलाया, पूरे देश ने मिलके एक सभा एक सभा का आयोजन किया। बहुत सोच विचार के देखा गया कि ऐसे काम नहीं चल रहा है, कुछ ऐसा पद्धति लाया जाए, अगर मान के चले जो मेरे लिए है वो आपके लिए भी है, यानी जो यूरोप महादेश में चले वही एशिया में चले, वही अदर महादेश में चले, हर जगह एक होना चाहिए। अब सवाल ये था कि पद्धति आपके सामने तीन तीन पद्धति दिखा है, एक CGS है, एक FPS है, एक MKS है, तीन तीन आपके पास ऑप्शन था। तो आखिर किसको मान्यता मिलना चाहिए? साधारण सी बात, आपके कक्षा में पचास स्टूडेंट हैं, दस गो होशियार हैं और चालीस गो बकलोल हैं, तो क्या आपको आसानी किस चीज़ में रहेगा, बकलोल को होशियार करने में कि होशियार को बकलोल बनाने में? तो कहिएगा कि जो चीज़ आपको कम मात्रा में दिख रहा है, ज़्यादा मा, कम मात्रा में दिख रहा है, हम उसको कहेंगे कि तुम ज़्यादा वाला अपना लो, क्योंकि ज़्यादा वाले मात्रा को अगर हम कहेंगे कि कम वाला अपनाओ तो ये संभव नहीं है, बहुत समय लग जाता था। ये कुछ ही देशों में था, ये एक ही छोटे से देशों में था, लेकिन ये जो MKS system था ये अधिकांश देशों में लोग इसको भी फॉलो कर रहे थे, MKS system को ही। तब सबने सोचा, एक उन्हें देखिए ये डेट पे नहीं जाना है, एक 1971 1960, इसमें कंफ्यूजन है, आपको एनसीईआरटी 1971 देता है और किरण पब्लिकेशन है 1960 में, तो मेन ज़्यादा आपको ध्यान देना है 1971। 1971 में पेरिस में, फ्रांस की राजधानी पेरिस में एक माप तौल विभाग, पूरे देश मिलके एक माप तौल का एक विभाग ने एक अधिवेशन बुलाया और इस अधिवेशन में SI UNIT की मान्यता, यानी SI जो सिस्टम था उसका मान्यता मिला। अब देखिए SI UNIT क्या है, सिस्टम क्या है, ए सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल, हिंदी में इसको कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय पद्धति। बोला कि ना CGS रहेगा ना FPS रहेगा, न MKS रहेगा, एक नया नाम आ जाता है SI। लेकिन आपको समझना होगा ये जो SI पद्धति है ये MKS पद्धति का ही क्या है, विस्तृत रूप है। SI system में नया नया कुछ नहीं आया। CGS और एफ बोले थे पहले कि जो चीज़ ज़्यादा वाला है तो आसान वाला तो बहुत उसको आसानी से समझ लेगा, तो ज़्यादा मात्रा में लोग ये MKS को बोल रहे थे। तो SI जो पद्धति आया उसमें किसका मान्यता मिला, MKS का, लेकिन नाम क्या हो गया, SI पद्धति, जिसको बोलते हैं सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल, अंतर्राष्ट्रीय पद्धति। तो यानी कि SI system में लंबाई को किस में मापेंगे, मीटर में। किलोग्राम को, द्रव्यमान को किस में मापेंगे, किलोग्राम में। समय को किस में मापेंगे, सेकेंड में। देखिए इसी अधिवेशन में हम आपको बताए थे पहले ही मात्रक दो प्रकार का, मूल मात्रक और व्युत्पन्न मात्रक। अब आपको हम मूल मात्रक और व्युत्पन्न मात्रक को हम आपको अंग्रेजी से रिलेट करके पढ़ाएंगे। अंग्रेजी में आपने लेटर देखा होगा, 26 लेटर होता है ए से लेके जेड तक। उसमें आप वॉवेल देखते हैं, सेमी वॉवेल देखते हैं, कॉन्सोनेंट देखते हैं, बस उसको ही रिलेट करके हम ये हम वैसे याद रखते हैं, आपको भी वैसे ही याद रखना है। देखिए ये जो अधिवेशन हुआ अंतर्राष्ट्रीय पद्धति, इसमें मूल मात्रक को 7 मूल मात्रक की मान्यता मिला। मूल मात्रक की संख्या कितना, 7, और इसके साथ साथ संपूरक मात्रा की संख्या कितना बोला गया, 2। अब आप रिलेट कीजिए, अंग्रेजी में कितना वॉवेल होता है, 5। अंग्रेजी में वॉवेल की संख्या 5, A E I O U. Semi vowel भी होता है ना, डब्ल्यू और वाई, यानी कि दो सेमी वॉवेल होता है जो कभी कभी वॉवेल का काम कर लेता है, कभी कभी कॉन्सोनेंट का काम करता है। ये जो मूल मात्रक है, माइंड में हमेशा एक ही याद रखना है कि इसको वॉवेल से रिलेट करके सोचना है। अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में जो FUNDAMENTAL UNIT, जिसको ही आधारी मात्रक कहते हैं, इसको वॉवेल मानना है। इसकी संख्या इसमें कितना होता है, 7। पहले समझिए कि वॉवेल जो होता है अंग्रेजी में वो स्वतंत्र होता है कि ना, ए ई आई ओ यू। बताइए अंग्रेजी के किसी दूसरे पे निर्भर है? नहीं निर्भर होता है। लेकिन हम कॉन्सोनेंट की बात करेंगे, बी, देखिए बी बोलते हैं तो इसमें ई का उच्चारण आता है। बताइए ई क्या है, वॉवेल है ना। अगर हम के बोलते हैं तो के बोलते हैं तो ए आता है ना। बताइए ए क्या है, वॉवेल है ना। यानी कॉन्सोनेंट जो है बिना वॉवेल की सहायता से नहीं बोला जाता है। ठीक उसी तरह जो व्युत्पन्न मात्रक है वो स्वतंत्र नहीं होता है, ये मूल मात्रक पे आश्रित होता है। इसको आगे समझेंगे, पहले आप समझिए इसको रिलेट करना है कि ये वॉवेल है, क्या है, वॉवेल है। यानी मूल मात्रक जो होता है स्वतंत्र होता है वॉवेल की तरह, जो दूसरों पे निर्भर नहीं होता है। अब आपको हम बताए थे कि मूल मात्रक की संख्या 7 है, तो सातों मूल मात्रक के लिए आपको ट्रिक रखना है, आखिर कौन कौन है। एक चीज आपको बस ट्रिक याद क्या रखना है, द्रसल ताबीज पदार्थ। क्या बोलिएगा, दो तीन बार बोलिए, द्रसल ताबीज पदार्थ, द्रसल ताबीज पदार्थ। इसका फुल फॉर्म देखिए, द्र से द्रव्यमान, स से समय, ल से लंबाई, ता से ताप, वी से विद्युत धारा, ज से ज्योति तीव्रता और पदार्थ से पदार्थ की मात्रा।
इसको बोलते हैं mass, time, length, temperature, electric current, luminous intensity और पदार्थ की मात्रा, मैटर ऑफ सब्सटेंस। अब देखिए, अब, अब जो है हम मापते किस में हैं, यहाँ हम आपको बोल दिए थे लंबाई को मीटर में, द्रव्यमान को ग्राम में, किलोग्राम में। मेन जो जिसका मान्यता मिला तो कितने मूल मात्रक, पहले तीनों को यहाँ दिखता था, लेकिन मूल मात्रक SI system आया तो कितना मिला, सात। ये सातों का नाम आपको लिखा है। द्रव्यमान को माना गया कि किलोग्राम में मापा जाएगा, द्रव्यमान को किस में मापा जाएगा, किलोग्राम में। और इसको संकेत किलोग्राम को शॉर्टकट में कैसे लिखते हैं, केजी। समय को सेकेंड में मापा जाएगा और सेकेंड को एस से लिखते हैं शॉर्ट में, इसलिए संकेत है, सब क्या है, संकेत। लंबाई को मीटर में, यही ना MKS में बोला गया था मीटर किलोग्राम सेकेंड, यानी लंबाई को इसमें किस में मापा जाएगा, मीटर में, संकेत क्या हो जाएगा, एम। समय को सेकेंड में, संकेत क्या हो जाएगा, एस। द्रव्यमान को किलोग्राम में, समय संकेत क्या हो जाएगा, केजी। ताप टेम्परेचर, टेम्परेचर को केल्विन में मापा जाएगा और केल्विन का पहला, देखिए सबका संकेत पहला अक्षर लिखा जाता है के। विद्युत धारा इलेक्ट्रिक करंट को एम्पियर में मापा जाता है, एम्पियर को शॉर्टकट में मतलब संकेत क्या बोलते हैं, ए। ज्योति तीव्रता को कैंडेला में मापते हैं, कैंडेला के लिए सी डी। और पदार्थ की मात्रा को मोल में मापते हैं, मोल के लिए क्या हो जाएगा, एम ओ एल। ये था आपका क्या, मूल मात्रक, संख्या कितना, सात। और साथ ही साथ बताए थे कि उसके साथ साथ दो सब संपूरक मात्रक जिसको सप्लीमेंट्री बोलते हैं, वहां जैसे हम सेमी वॉवेल डब्ल्यू और बाई की होता है, ठीक उसी तरह संपूरक मात्रक की भी संख्या कितना हो जाता है, दो। एक हो जाता है समतल कोण, इंग्लिश में बोलते हैं प्लेन एंगल, और एक हो जाता है ठोस कोण, ठोस कोण को बोलते हैं सॉलिड एंगल। समतल कोण को मापते हैं रेडियन में, कोण है तो रेडियन में मापते हैं, एंगल है, कोण है तो किस में मापेंगे, रेडियन में, और रेडियन के लिए संकेत आर ए डी। और जो ठोस कोण होता है जिसको बोलते हैं सॉलिड एंगल, उसको मापते हैं स्टेरेडियन में, स्टेरेडियन के लिए संकेत क्या हो जाएगा, एस आर। तो बस ये याद रखना है, मूल मात्रक को वॉवेल से रिलेट करना है, स्वतंत्र होता है, इसकी संख्या सात होता है, दो संपूरक मात्रक होता है, इसको याद कर लेना है। ये एक मात्रक में क्या था, मूल मात्रक। अब जो है एक टॉपिक आपका बचा है व्युत्पन्न मात्रक। अब इसको अगले वाले वीडियो में, क्योंकि ये लंबा टॉपिक हो जाएगा व्युत्पन्न मात्रक, इसको फार्मूला में आपको मात्रक निकालने के लिए, क्योंकि ये क्या होता है, इस पे निर्भर होता है। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें।